सज्जनों, जून के महीने में वृष राशि के लिए कैसा रहने वाला है? तो सबसे पहली बात तो यह है कि वृष राशि के अंदर ही चतुर्ग्रही योग इस समय पर बन रहा है और चतुर्ग्रही योग के अंदर बृहस्पति, सूर्य, शुक्र और बुध, तो सूर्य, शुक्र और बुध प्रबल राजयोग उत्पन्न कर रहे हैं। तो प्रबल राजयोग के अंदर ये है, आप जिस भी स्थिति के अंदर हैं, चाहे आप सामान्य स्थिति में हैं, मध्यम स्थिति में हैं या उच्च स्थिति में हैं, आपको कोई बहुत विशेष सफलता इसके अंदर मिलने वाली है। दूसरे नंबर पर राहु जो है आपके ग्यारहवें स्थान में है। ग्यारहवें स्थान का राहु अचानक लाभ देने वाला होता है, तो कोई अचानक लाभ की योजना आपकी बन सकती है। अचानक कोई रुका हुआ धन जो है वो आपको प्राप्त हो सकता है। लेकिन भाई और मित्रों से कहीं ना कहीं कटुता पैदा हो सकती है, पेट में कुछ तकलीफ हो सकती है। और अगर आप पढ़ाई वाले हैं, अगर आप अध्ययन करने वाले हैं, तो पढ़ाई के ऊपर विशेष ध्यान रखें, अन्यथा ये समय आपका व्यर्थ चला जाएगा। पत्नी के साथ कुछ कटुता हो सकती है, तो उसके प्रति भी आपको सावधान रहना होगा। अब शनि आपके दसम स्थान के अंदर मूल त्रिकोण के अपनी ही राशि के अंदर विद्यमान हैं, तो ये कोई ना कोई राजयोग बनाएंगे। अर्थात अगर आप कोई सर्विस के लिए, नौकरी के लिए पहले से जो है आप इंतज़ार में हैं, तो आपकी नौकरी लग सकती है, या कोई आपका यहाँ पर पदोन्नति हो सकती है, प्रमोशन हो सकता है, कोई राजकीय अधिकार आपको प्राप्त हो सकता है और पिता से अच्छी जो है कृपा आपको, कृपा और आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सकते हैं। धन के खर्चे करीब करीब मिटेंगे, लॉस जितने भी हैं वो आपके मिटेंगे, लेकिन भूमि का विवाद ये जो है संभव है, इसलिए भूमि के विवाद में शांतिपूर्वक वातावरण से जो है उसको सुलझा लें। पत्नी का स्वास्थ्य या पत्नी के साथ संबंध कुछ कटु या कुछ बिगड़ सकते हैं, तो उसके प्रति अपने आप को सावधान आपको रखना है। बृहस्पति आपके बहुत ही बढ़िया है, आपकी राशि के अंदर बृहस्पति बैठे हैं। अगर आप अभी तक अनमैरिड हैं तो अब आपके विवाह के संयोग बनने वाले हैं। दूसरी बात, अगर आपके संतान नहीं हुई है तो ये बृहस्पति आपको संतान देने के लिए तत्पर हैं, प्रयासरत हैं, देने के लिए, आशीर्वाद देने के लिए तैयार हैं, यानी आपको संतान की प्राप्ति हो सकती है। भाग्य की वृद्धि होगी, अच्छी आप जो है लंबी और बड़ी यात्राएं आप करेंगे और उन यात्राओं के अंदर आप लाभ प्राप्त करेंगे। अब मैं आपको दैनिक राशिफल देने का प्रयास कर रहा हूं। तो सबसे पहली बात यह है कि एक और दो तारीख ये आपके लिए लाभदायी है, धन का आगमन इसके अंदर होगा। लेकिन तीन और चार तारीख इसमें धन का खर्च ना करें, देन लेन ना करें, कहीं इन्वेस्टमेंट ना करें, वरना वो नुकसान की संभावना उस समय पर हो जाएगी। अब आप पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह ये सात दिन आपके आनंद के हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाले हैं। इसमें हर प्रकार की सुख सुविधा, इज्जत, मान, प्रतिष्ठा ये सब आपको प्राप्त होंगी। घर में खुशियां जो है इस समय पर मनाई जाएंगी। 12-13 तारीख ये आपके लिए कुछ चिंता उत्पन्न करने वाली है, तो चिंता की कोई ज़्यादा सोच विचार में ना पड़ें, जो चिंता आई है वो समाप्त भी हो जाएगी। 14, 15, 16 तारीख ये पढ़ने वालों के लिए तो वरदान रूप है। इस समय पर हर प्रकार की सफलता, चाहे आप इंटरव्यू दे रहे हैं, चाहे कोई आप रिटन टेस्ट दे रहे हैं, चाहे आप जो है अध्ययन कर रहे हैं, इनके अंदर आपको सफलता इस समय पर मिलने वाली है। 17-18 तारीख में आपको थोड़ा सा संभल के चलना पड़ेगा, क्योंकि इस समय पर आपके द्वारा या आपकी वाणी के द्वारा कुछ ऐसा व्यवहार हो सकता है जिससे किसी के साथ में कटुता उत्पन्न हो जाए या बैर भाव जो है उत्पन्न हो जाए, विवाद उत्पन्न हो जाए, तो उससे बचने का प्रयास करें। 19, 20, 21 आपके लिए, आपके व्यापार के लिए, आपके परिवार के लिए बहुत ही बढ़िया है। लेकिन 22-23 तारीख ये अपने स्वास्थ्य के प्रति आपको जो है जागरूक रहना होगा, आप अस्वस्थ हो सकते हैं। 24, 25, 26, 27, 28 और 29 तारीख ये जो इतने दिन हैं ये आपके लिए पूरे महीने के बीच के अंदर ये 6 दिन ऐसे आए हैं जिसमें बहुत सा आपका रुका हुआ कार्य संपन्न हो सकता है। इस समय आपको तत्परता दिखानी चाहिए, अपने कार्य को पूर्ण करने की चेष्टा करनी चाहिए। आपका हर कार्य इस समय पर सफल होगा और नया कार्य अगर कोई करना है तो इन दिनों के अंदर आप प्रारंभ करें। बाकी जो 30 तारीख है वो आपके लिए नुकसानदायी हो सकती है, तो उसमें आपको सचेत रहना होगा। ये जानकारियां हमने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं वो जान करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।